आज मैं आपके लिए लाई हूँ ब्रोकली मटर आलू की टेस्टी सी सब्ज़ी की रेसिपी। तो नॉर्मली क्या है, हम लोग ब्रोकली खाना कम पसंद करते हैं क्योंकि उसका जो टेस्ट है हमें अच्छा नहीं लगता, फीकी सी सब्ज़ी लगती है। तो आज हम क्या करेंगे, इसके साथ आलू मटर के कॉम्बिनेशन से इसको तैयार करेंगे, जो कि खाने में जो है बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ब्रोकली ले रखी है और ब्रोकली के साथ ही जो ब्रोकली के नीचे जो डंठल होते हैं ना, उसको भी मैंने साइड में अलग से इस तरीके से कट कर लिया था, क्योंकि ये थोड़े सॉफ्ट से हैं तो हम इसको सब्जी में डाल सकते हैं, खाने में काफ़ी हेल्दी होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सब्जी बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया है, एक टीस्पून जीरा डालेंगे। जीरे को हल्का सा हम चटका लेंगे, उसके बाद इसमें हम डालेंगे लहसुन की कली। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार लहसुन की कलियों को बारीक काट करके डाला है। तो इनको अब हम हल्का सा तेल में सौटे कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए। तो फ्लेम आपको लो ही रखनी है। तो मीडियम साइज़ का एक प्याज डालेंगे, जिसमें मैंने दो से तीन हरी मिर्च डाली थी। तो अब हम इन सबको एक साथ सौटे करेंगे और इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के आलू, जिन्हें मैंने धुल करके रखा था। तो अब हम इसमें डालेंगे ये ब्रोकली के जो डंठल हमने कट करके रखे हुए थे। तो इसको अब हम आलू के साथ ही भून लेंगे, क्योंकि जो ब्रोकली है वो आलू और डंठल और मटर से जो है काफ़ी जल्दी बन जाती है, तो वो गल ना जाए, इसलिए हम पहले जो ये चीज़ें हैं इनको पहले पका लेंगे। तो हल्के से मैंने यहाँ पर मटर डाले हैं एक कप के करीबन। तो फ्रोज़न मटर मैंने यहाँ पर नहीं यूज़ करे हैं, नॉर्मली मटर यूज़ करे हैं कच्चे, क्योंकि आजकल मटर जो है वो जल्दी पक जाते हैं। तो अब हम इन सबको एक साथ इस तरीके से भून लेंगे। तो फ्लेम जो है मैंने लो ही रखी है। तो इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे ढक करके मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट पकने देंगे। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हो मटर और आलू जो है ना काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इनको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ का टमाटर जो है मैंने यहाँ पर काट करके डाला है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से मिक्स कर लेंगे टमाटर को। तो टमाटर को हम इस तरीके से चला लेंगे और हल्का से सॉफ्ट होने के बाद अब हम यहाँ पर डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और नमक के साथ एक टीस्पून के करीबन मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर डाला है, एक टीस्पून रेड चिली पाउडर और एक टीस्पून के करीबन धनिया पाउडर मैंने यहाँ डाला है। तो अब हम इन सब मसालों को जो है ना बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे सब्जी में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो मसाले हैं वो लगभग अच्छी तरीके से जो है सब्जियों में मिक्स हो चुके हैं। तो यहाँ पर जो है ना हमारे जो मटर और आलू और डंठल है वो अच्छे से पक चुके हैं। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे ब्रोकली और ब्रोकली डाल करके इसको हम हल्का सा मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट पकने देंगे। तो चार मिनट हो चुके हैं, तो ये आप देख सकते हो हमारी जो सब्ज़ी है बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो बिल्कुल झटपट से आप ये टेस्टी सी सब्ज़ी और इस ब्रोकली का जो कॉम्बिनेशन हमने आलू मटर के साथ किया है ना, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और ट्राई करने के बाद अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.